दोस्तों हिस्ट्री में थोड़ा पीछे जाएं तो यूएस पाकिस्तान के रिलेशन्स काफी क्लोज रहे हैं कोल्ड वार के दौरान जब यूएस कम्यूनिजम को कंटीन करना चाहता था या जब 1979 में यूएस अफगानिस्तान की रिश्यन इन्वेजन को रोकना चाहता था या फिर पोस्ट 9-11 फेज में जब यूएस को अलकाइदा को हराना था पाकिस्तान ने हमेशा यूएस का साथ दिया है लेकिन लास्ट येर जब अमेरिकन मिलिटरी ने अफगानिस्तान से विड्रॉ किया तब से ही यूएस और पाकिस्तान के बीच रिलेशन्स डगमगाने लगे हैं अलकि इससे पहले जब चाइना ने पाकिस्तान में बेल्ट एंड रोड इनिशियेटिव और दूसरी इन्वेस्टमेंट्स शुरू की तब से ही पाकिस्तान धीरे धीरे चाइना की तरफ इंकलाइन होने लगा आज चाइना पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक प्रायोरिटी बन चुका है पाकिस्तान यूएस रिलेशन्स आज एक इंफ्लेक्शन पॉइंट पर हैं दोनों निशन्स अपने रिलेशन्स को इंप्रूव करना चाहते हैं येकिन पाकिस्तान-चाइना, स्ट्रेटेजिक रिलेशन्शिप और यूएस-इंडिया पार्टनर्शिप के चलते ये दोनों देशों के लिए एक बड़ा चैलेंज होने वाला है